Hi everyone, welcome back to my channel Beautymania with Ritu. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपना फेवरेट सीरम जो मैं मोस्टली यूज़ करती हूँ और जिससे मेरी स्किन काफ़ी अच्छी मॉइस्चराइज और सॉफ्ट रहती है, स्पेशली इन विंटर्स में, क्योंकि विंटर्स में मुझे कोई भी मार्केट का मॉइस्चराइज़र सूट नहीं होता है, क्योंकि थोड़ी ही देर में वो जो भी मॉइस्चराइज़र जो भी मैं लगाती हूँ मार्केट वाला, वो थोड़ी ही देर में एब्जॉर्ब हो जाता है और मेरी स्किन आधे घंटे बाद खिंची खिंची सी होने लगती है। तो मैंने सीरम यूज़ करना शुरू किया तो ये सीरम मुझे काफ़ी अच्छा लगा, अफोर्डेबल है। I hope आप सभी को भी ये काफ़ी अच्छा लगेगा। और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। तो जिस सीरम की मैं बात कर रही हूँ वो है गुड वाइब्स का सीरम रोज़ हिप। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो रोज़ हिप का जो ये सीरम है ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। ऑयली स्किन वाले विंटर में भी इस सीरम को यूज़ कर सकते हो, उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा रहेगा। ड्राई स्किन वाले थोड़ा सा क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, ऑयली स्किन वाले थोड़ा सा कम ले सकते हैं। और इस सीरम को आप किसी के भी साथ मिक्स करके यूज़ कर सकते हो नाइट में, और मतलब दिन में दो बार इसको ज़रूर अप्लाई करें, मॉर्निंग में और इवनिंग में। दूसरा, मुझे इस सीरम की सबसे अच्छी बात ये लगी कि ये बहुत जल्दी एब्ज़ॉर्ब भी होता है, लेकिन इसको जैसे ये एब्ज़ॉर्ब होते हैं सीरम थोड़ी देर में हल्का सा ड्राइनेस रह जाता है, स्पेशली जो ड्राई स्किन वाले हैं उन लोगों के लिए। लेकिन ये स्पेशली ड्राई स्किन वालों के लिए बनाया गया है, बहुत अच्छा सीरम है। मैं तकरीबन दो तीन महीने से इसको यूज़ कर रही हूँ और विंटर आ गया तो मैं उसको विंटर में भी यूज़ कर रही हूँ, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। दूसरा, इसमें आपको दो क्वांटिटी मिलती है। पहली जो क्वांटिटी है वो टेन एम एल की मिलती है और दूसरी क्वांटिटी आपको ये फिफ्टी एम एल में मिल जाएगी। जो टेन एम एल वाली क्वांटिटी है वो आपको डेढ़ सौ रुपये में purplle.com पर इजीली मिल जाएगा और जो फिफ्टी एम एल की क्वांटिटी है ये आपको थ्री फोर्टी इस रेंज में आराम से मिल। वैसे तो इसमें फाइव हंड्रेड लिखा हुआ है, लेकिन इस purplle.com पे हमेशा सेल चलती रहती है, तो आप इसको साढ़े तीन सौ में या फिर और अच्छी सेल है तो तीन सौ रुपये में भी आपको ये मिल जाएगा। और ये काफ़ी चल जाता है, मतलब डेढ़ दो महीना आराम से ये चल जाता है। मैं इसको रेगुलर यूज़ करती हूँ। दूसरा, इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो टू इयर्स है। टू इयर्स तक आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। तो इसको यूज़ कैसे करना है ये सब मैं आपको बताऊंगी। जब भी आप फेस वॉश कर लें उससे ठीक पहले इसको यूज़ करें, ये काफ़ी अच्छा रहेगा। मैं इसकी इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी बहुत अच्छी है। जितनी थिक कंसिस्टेंसी सीरम की होगी वो ड्राई स्किन वालों के लिए उतना अच्छा रहेगा और जितनी लाइट वेट होगी वो ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो आप इस तरीके से सीरम सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं इसकी पैकेजिंग की बात करती हूँ। बॉक्स मैंने एक्चुअली फेंक दिया है, तो मैं इसकी जो पैकेजिंग आती है कि ये दो साइजेस में आता है। पहला जो साइज़ है वो टेन एम एल का है, जो इस टाइप की पैकेजिंग में आता है और इसमें ड्रॉपर दिया गया है। तो इसकी आप कंसिस्टेंसी आपको देख रही है कितनी थिक है, काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी है इसकी। तो ये इस इतनी बॉटल में आता है। अगर आपको ट्राई करना है तो आप टेन एम एल यूज़ कीजिए, फिर जब आपको पसंद आने लगे तो आप फिफ्टी एम एल का बड़ा पैक मंगवा सकते हो। जो बड़ा पैक है उसमें आपको ये पंप दिया गया है, तो पंप थोड़ा इजी हो जाता है। आप फटाफट से उसको पंप करो अपने पाम पर और फटाफट से उसको लगा लो। तो मैं इसको लगा के भी दिखाऊंगी। तो ये कुछ दो साइजेस में आता है। पहले आपको ट्रायल करना है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, और जब आपको अच्छा लगे तो आप बड़ी बॉटल ले सकते हो, क्योंकि बड़ी बॉटल में ज़्यादा फ़ायदा है।
तो फेस वॉश करने के बाद इस सीरम को अप्लाई करना है तो सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से साफ़ कर लें। अब मैं ये सीरम ले रही हूँ, आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है, काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी है इसकी। इसको आप पूरे फेस पे लगा लें, अपने आईज़ के आसपास जो भी एरिया है उसको हल्के हाथों से अप्लाई करें और दो से तीन मिनट में ये पूरा जो सीरम है वो एब्जॉर्ब हो जाता है आपकी स्किन के अंदर। अच्छे से मसाज करें अपनी स्किन पर तो आप देखोगे धीरे धीरे पूरा का पूरा सीरम एब्जॉर्ब हो जाएगा आपकी स्किन पे और आपकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी।
तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप सभी को काफ़ी अच्छा लगे। अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।